Geography अध्याय पाँच, जल। थलशाला क्या होता है? यह छोटे घर के पौधे का कृत्रिम अहाता होता है। जल के बारे में सोचने पर आपके मस्तिष्क में क्या चित्र बनते हैं? आप नदी, जलप्रपात, वर्षा की रिमझिम, अपने नल के जल के बारे में सोचने लगते हैं। बच्चे वर्षा से भरे गड्ढे में कागज़ की नाव तैराकर बहुत खुश होते हैं। दोपहर तक गड्ढे से जमा जमा जल गायब हो जाता है। वह जल कहाँ चला जाता है? सूर्य के ताप के कारण जल वाष्पित हो जाता है। ठंडा होने पर जलवाष्प संघनन होकर बादलों का रूप लेता है, जहाँ से यह वर्षा, हिम अथवा सहिम वृष्टि के रूप में धरती के समुद्र पर नीचे गिरती है। जिस प्रक्रम से जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागरों, वायुमंडल एवं धरती के बीच चक्कर लगाता है, उसको जल चक्र कहते हैं। हमारी पृथ्वी थलशाला के समान है। जो जल शताब्दियों पूर्व उपस्थित है, वह वही आज भी मौजूद है। जिस थल का प्रयोग आज हम हरियाणा के खेत में सिंचाई के लिए कर रहे हैं, हो सकता है कि वह सैकड़ों वर्ष पहले अमेजन नदी में बहता हो। अलवण जल के मुख्य स्रोत ताल ताल ताल, सोते एवं हिमनद। महासागरों एवं समुद्रों का जल लवणीय होता है। इसमें अधिकांश नमक सोडियम क्लोराइड या खाने के उपयोग किया जाने वाला नमक होता है। थलशाला। एक बड़े जार के एक चौथाई भाग में मिट्टी भरकर उसे अच्छी तरह दबा दे। इसके ऊपर ह्यूमस की एक पतली परत लगाए। पहले सबसे बड़े पौधे लगाए, तदुपरांत उसके चारों ओर छोटे पौधे को व्यवस्थित करें। इसमें जल की फुहार छिड़के जाने के बाद बंद कर दे। पत्तियाँ एवं मिट्टियों के द्वारा वाष्पित जल संघनित होकर जल की बूंदों के रूप में नीचे गिरता है। जल चक्र यहाँ दिया हुआ है। यहाँ नदी का जल है जो वाष्पीकृत हो रहा है। वाष्पीकृत होकर ये संघनन करता है। संघनन के बाद वर्षण होता है और फिर से यही प्रक्रिया चलती रहती है। यहाँ विश्व के प्रमुख समुद्र, नदी, झीलों के बारे में दिया हुआ है। लवणता हजार ग्राम जल में मौजूद नमक की मात्रा होती है। महासागर की औसत लवणता पैंतीस भाग प्रति हजार ग्राम है। जल जल का वितरण। हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी की सतह पर का तीन चौथाई जल जल से ढका हुआ है। यदि धरती पर थल की अपेक्षा जल अधिक है तो अनेक देशों में जल की कमी का सामना क्यों करना पड़ता है? क्या पृथ्वी पर मौजूद संपूर्ण जल हमारे लिए उपलब्ध है? निम्नलिखित तालिका में जल वितरण वितरण का प्रतिशत दिया गया है। महासागरों में 97.3 प्रतिशत जल है। बर्फ छत्रक में के रूप में 0.20 जल है। भूमिगत जल है zero zero point six eight. झीलों की अवलवण जल है zero point zero zero nine. स्थलीय समुद्री जल के बारे में कितनी नम, नमकीन झीलें हैं zero point zero zero nine. वायुमंडल में zero point zero zero one nine. नदियाँ में zero point zero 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 one. इसको दूसरा क्या आप जानते हैं इजराइल मृत सागर में तीन सौ चालीस चालीस ग्राम प्रति लीटर लवणता होती है। तैराक इसमें प्लव प्लव कर सकते हैं क्योंकि नमक की अधिकता इसे सघन बना देती है। क्रियाकलाप यहाँ दिया हुआ है। दो लीटर जल ले, मान ले कि यह पृथ्वी की सतह पर जल की संपूर्ण मात्रा है। बर्तन को बारह चम्मच जल माप कर उसे कटोरे में रखें। बर्तन से जल निकालने के बाद शेष जल लवणीय जल को दर्शाता है जो महासागर एवं समुद्र में पाए जाते हैं। यह जल उप, उपभोग के लिए उपयुक्त नहीं है। यह लवणीय जल नमक युक्त होता है। कटोरे में से निका, कटोरे से में निकाल निकाल कर रखा गया बारह चम्मच जल पृथ्वी के मौजूदा संपूर्ण अलवणीय जल की मात्रा को दर्शाता है। चित्र में इस जल के वितरण को दर्शाया गया। आप स्वयं देखें कि आप जल की कितनी मात्रा का उपयोग उपभोग कर सकते हैं। अलवण जल का वितरण किया गया है। एक बूंद इसके लिए इतना नदी है। दो चम्मच भौम जल, नौ चम्मच बर्फ छत्रक, एक कोई लवणीय जल की जीवन के के लिए जल अत्यधिक आवश्यक है। प्यास प्यासे होने पर केवल जल ही हमारी प्यास बुझा सकता है। ऐसे में आपको क्या क्या ऐसा नहीं लगता कि लापरवाही से जल का उपयोग करने पर हम बहुमूल्य संसाधन को बर्बाद कर करते हैं? The water you drink में major rivers in danger in dry out drying out Ganga among ten dry rivers. महासागरीय परिसंरचन परिसंचरण। समुद्र समुद्र तट पर नंगे पैर चलने से कुछ जादुई सी अनुभूति होती है। पुलिन पर नम बालू, ठंड पवन, समुद्र पक्ष समुद्री पक्षी, वायु में ल, लवणीय गंध एवं लहरों का संगीत सब कुछ सम्मोहित करने वाला प्रतीत होता है। ताल एवं झील के शांत जल के विपरीत महासागरीय जल हमेशा गतिमान रहता है। यह कभी शांत नहीं रहता। महासागरों की गतियों को इस प्रकार वर्गीकृत कर सकते हैं जैसे तरंगे, ज्वार भाटा एवं धाराएँ। क्या आप जानते हैं बाईस मार्च विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है, जब जल संरक्षण की विधियाँ विधियों को प्रबल किया जाता है। प्रशांत महासागर का यहाँ चित्र दिया हुआ है। क्या आप जानते हैं जब समुद्री सतह पर पवन बहती है तो तब तरंगें उत्पन्न होती है। जितनी ही तेज पवन बहती है तरंगें भी उतनी बड़ी होती जाती हैं। तरंगें क्या होते हैं? समुद्री समुद्री तट पर गेंद गेंद से खेलते समय जब गेंद जल में गिर जाती है तो क्या होता है? यह दृश्य बहुत ही मनोरंजक होता है। कैसे तरंगों के साथ गेंद तट पर वापस लौट आती है। जब महासागरीय सतह पर जल उठता है तो और गिरता रहता है तो इसे तरंगे कहते हैं। तरंगे।
क्या आप जानते हैं सुनामी जापानी भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ होता है पोताश्रय तरंगें, क्योंकि सुनामी आने पर पोताश्रय नष्ट हो जाते हैं। तूफान में तेज वायु चलने पर विशाल तरंगें उत्पन्न होती है। इसके कारण अधिक विनाश हो सकता है। भूकंप, ज्वालामुखी उद्गार या जल के नीचे भूस्खलन द्वारा महासागरीय जल अत्यधिक विस्थापित होता है। इसके परिणाम स्वरूप पंद्रह मीटर तक की ऊंचाई वाली विशाल ज्वारीय तरंगें उठ सकती है, जिसे सुनामी कहते हैं। अब तक का सबसे विशाल सुनामी एक डेढ़ सौ मीटर मापा गया है। ये तरंगें सात सौ किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक की गति से चलती है। 2004 के सुनामी से भारत के तटीय क्षेत्रों में अत्यधिक विनाश हुआ हुआ था। सुनामी के बाद अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में इंदिरा पॉइंट डूब गया था। सुनामी पृथ्वी का तांडव। 26 दिसंबर 26 दिसंबर 2004 को हिंद महासागर में सुनामी तरंगे अथवा पोताश्रय तरंगों के कारण अत्यधिक विनाश हुआ। ये तरंगे उस भू भूकंप का परिणाम था जिसका अधिकेंद्र सुमात्रा की पश्चिमी सीमा पर था। यह भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर 9.0 मापी गई थी। भारतीय प्लेट बर्मा प्लेट के नीचे धंस गई थी और समुद्री तल के आकस्मिक गति उत्पन्न हो गई। इस कारण यह भूकंप आया। महासागरीय तल लगभग 10 से 20 मीटर तक विस्थापित हो गया और नीचे की दिशा में झुक गया। इस विस्थापन के कारण निर्मित अंतरा निर्मित अंतराल को भरने के लिए विशाल मात्रा में महासागरीय जल उसी ओर बहने लगा। फलस्वरूप दक्षिणी दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी एशिया के समुद्री तटों से जल हटने लगा। भारतीय प्लेट के बर्मा की प्लेट के नीचे चले जाने पर जल वापस समुद्र तट की ओर लौटा। यह सुनामी लगभग आठ किलोमीटर, आठ सौ किलोमीटर प्रति घंटे गति की गति से आया था, जिसकी तुलना व्यावसायिक वायुयानों की गति से की जा सकती है और परिणाम स्वरूप हिंद महासागर के कुछ द्वीप पूर्णतः डूब गए डूब गए। भारतीय सीमा का दूर दक्षिण बिंदु इंदिरा पॉइंट, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पूरी तरह से स्थित है, पूरी तरह से डूब गया। जब सुमात्रा ने भूकंप के अधिकेंद्र के तरंगों को सुमात्रा की तरफ से अंडमान द्वीप एवं श्रीलंका की ओर बढ़ी, तरंगों की लंबाई कम हो गई। तरंग जल की गहराई भी कम होने के साथ साथ इसकी गति 700 से 900 किलोमीटर पर घंटे हो से 70 किलोमीटर पर घंटे तक हो गई। समुद्री तट पर सुनामी की तरंगें तीन किलोमीटर तक की गहराई तक गई। इसके फलस्वरूप दस हजार से भी अधिक लोगों की मृत्यु हो गई और एक लाख से अधिक लोग घर प्रभावित हुए। भारत में आंध्र प्रदेश के तटीय आंध्र प्रदेश के तटीय प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, पुदुचेरी तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह सर्वाधिक प्रभावित हुए। यदि यद्यपि पहले से भूकंप का अनुमान लगाना संभव नहीं है, फिर भी यह बड़ा बड़ी समुद्र के संकेत तीन घंटे से पहले मिल चुके थे। प्रशांत महासागर में प्राथमिक चेतावनी की ऐसी प्रणालियाँ क्रियाशील हैं, लेकिन हिंद महासागर में सुविधाएँ नहीं है। प्रशांत महासागर की तुलना में हिंद महासागर में सुनामी कभी कभी ही आती है, क्योंकि यहाँ भूकंपीय क्रिया बहुत कम होती है। तमिलनाडु के तट पर सुनामी द्वारा विनाश को दिखाया गया है। दिसंबर 2004 में जिस सुनामी ने दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व एशिया के तटों पर तबाही मचाई, वह पिछले सौ वर्षों की सर्वाधिक विनाशकारी सुनामी थी। हिंद महासागर में निरीक्षण, आरंभिक चेतावनी की प्रणाली एवं हिंद महासागर में तटीय निवासियों के जागरूकता की कमी के कारण जीवन एवं संपत्ति की अत्यधिक क्षति हुई है। सुनामी आने पर प्रथम संकेत यह होता है कि तटीय क्षेत्र में जल जल में तेज़ी से कमी आती है और फिर विनाशकारी तरंगें उठने लगती है। जब तक ऐसा हुआ है तो लोग ऊँचे स्थानों पर न जाकर उस अचंभे को देख देखने के लिए तट पर एकत्र होने लगे। इसके फलस्वरूप जब सुनामी की विशाल तरंगें आई तो बड़ी संख्या में उत्सुक खड़े दर्शक की मृत्यु हो गई। ज्वार भाटा। दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना और गिरना ज्वार भाटा कहलाता है। जब सर्वाधिक ऊंचाई तथा तक उठकर जल तट के बड़े हिस्सों को डुबो देता है, तब उसे ज्वार कहते हैं। जब जल अपने न्यूनतम स्तर तक आ जाता है तो तट के पीछे चला जाता है तो उसे भाटा कहते हैं। लघु ज्वार भाटा को दर्शाया चंद्रमा पृथ्वी। सूर्य एवं चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर ज्वार भाटे आते हैं। जब पृथ्वी का जल चंद्रमा के निकट होता है तो तो समय चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल से जल अभिकर्षित होता है, जिसके कारण उच्च ज्वार आते हैं। पूर्णिमा एवं अमावस्या के दिनों में सूर्य, चंद्रमा के एवं पृथ्वी से तीनों एक सीध में होते हैं और इस समय सबसे ऊँचे ज्वार उठते हैं। इस ज्वार को बृहद ज्वार कहते हैं। लेकिन जब चंद्रमा अपने प्रथम एवं अंतिम चतुर्थांश में होता है तो चाँद एवं पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल विपरीत दिशा में महासागरीय जल पर पड़ता है। परिणाम स्वरूप निम्न ज्वार भाटा आता है। ऐसे ज्वार को लघु ज्वार भाटा कहते हैं। उच्च ज्वार नौ संचालन में सहायक होते हैं। ये जल स्तर को तट की ऊंचाई तक पहुंचाते हैं। ये जहाज़ को बंदरगाह तक पहुँचाने में सहायक होते हैं। उच्च ज्वार मछली पकड़ने में भी मदद करते हैं। उच्च ज्वार के दौरान अनेक मछलियों के निकट आ जाती है। इसके फलस्वरूप मछुआरों को बिना कठिनाई के मछलियाँ पकड़ पाते हैं। कुछ स्थानों पर ज्वार भाटा होने के कारण जल के उतार चढ़ाव का उपयोग विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। लघु ज्वार भाटा एवं बृहद ज्वार भाटा का यहाँ दर्शाया गया है।
क्रियाकलाप एक बाल्टी नल को पानी के तीन चौथाई में भरे। बाल्टी के एक ओर नि, निमज्जन छड़ डालकर पानी को गर्म करें। दूसरी ओर फ्रिज से निकाली बर्फ डालें। एक बूंद लाल स्याही डालकर संवहन की प्रक्रिया के द्वारा धारा के मार्ग को निरीक्षण कीजिए। महासागरीय धाराएँ। महासागरीय धाराएँ निश्चित दिशा में महासागरीय सतह की नियमित रूप से बहने वाली ठंड की धाराएँ होती है। महासागरीय धाराएँ गर्म या ठंडी हो सकती है। सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएँ भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती है एवं ध्रुवों की ओर प्रवाहित होती है। ठंडी धाराएँ ध्रुवों या उच्च अक्षांशों से उष्णकटिबंधीय निम्न अक्षांशों की ओर प्रवाहित होती है। लैब्रो लैब्राडोर महासागरीय धाराएँ शीत जल धाराएँ हैं, जबकि गल्फ स्ट्रीम गर्म जल धाराएँ होती है। महासागरीय धाराएँ किसी क्षेत्र के तापमान को प्रभावित करती है। गर्म धाराओं से स्थलीय सतह का तापमान गर्म हो जाता है। जिस स्थान पर गर्म एवं शीत जल धाराएँ मिलती है, वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र माना जाता है, यानी मछली पकड़ने वाला क्षेत्र। जापान में आसपास एवं उत्तर कोरिया के पूर्वी तटों के कुछ इसके कुछ उदाहरण हैं। महासागरीय धाराएँ जहाँ गर्म एवं ठंडी जल धाराएँ मिलती है, वहाँ कोहरे वाले मौसम बनते हैं। इसके फलस्वरूप नौ संचालन में बाधा उत्पन्न होती है।